हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का फिर से एक बार स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, एनटीए के द्वारा UGC NET June 2024 का रिजल्ट को डिक्लेयर कर दिया गया है। रिजल्ट आ गया है, है ना। कल के डेट में 17 अक्टूबर के डेट में रिजल्ट जारी कर दिया गया है यूजीसी के द्वारा, एनटीए के द्वारा UGC NET June 2024 का रिजल्ट। आप रिजल्ट देख सकते हैं, एनटीए के ऑफिशियल वेबसाइट में भी जाकर के देख सकते हैं। मैं बताऊंगा कैसे आपको देखना है। साथ ही साथ इसमें इस बार के रिजल्ट में एक चीज़ देखने को मिल रहा है यहाँ पर, इस बार रिजल्ट तीन कैटेगरी में रिलीज किया गया है। कैटेगरी वन जिनका जेआरएफ होता है, जो पहले होता था। दूसरा है नेट, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, मतलब नेट, है ना, जिनका नेट क्लियर होता था assistant Professor के लिए सेकंड कैटेगरी में। कैटेगरी थर्ड इंक्लूड किया है यूजीसी के गाइडलाइन को फॉलो करते हुए इस जून 2024 वाले रिजल्ट में पीएचडी ओनली करके है, admission to PhD only category third. तो इस प्रकार से आप लोगों को तीन कैटेगरी में इस बार रिजल्ट देखने को मिला होगा। समझेंगे सब चीज़ों को। सबसे पहले मैं बता दूं, अगर आपको रिजल्ट देखना है तो सबसे पहले आपको क्या सर्च करना है, गूगल में यूजीसी एनटीए नेट आप सर्च कर लीजिए। फिर जो फर्स्ट वेबसाइट आ रहा है, लिंक आ रहा है, उसको क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करते हैं तो इस प्रकार से आपको पेज ओपन होगा, है ना, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन का पेज है ये। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला है UGC NET June 2024 सब्जेक्ट या कैटेगरी वाइज कट आप देख सकते हैं। यहाँ पर डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट को क्लिक करेंगे तो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, है ना, एनटीए का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। देखिए यहाँ पर 17 अक्टूबर को, है ना, रिलीज किया गया है डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट। कब से कब तक एग्जाम हुआ था, कितने लोग अपीयर हुए हैं, ये पूरा डिटेल यहाँ पर दिया हुआ है। आपको करना क्या है, आपको ये वाला लिंक को देखिए, UGC NET June 2024 score card click here लिखा है, इसको आप क्लिक करेंगे तो आपको अपना application number, date of birth और जो कैप्चा में जो दिया है नंबर उसको टाइप करना है, आपको आपका रिजल्ट डाउनलोड हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आप रिजल्ट देख सकते हैं। अब उसके बाद हम एक चीज़ और देख लेते हैं, है ना, ये वाला देखिए UGC NET June 2024 सब्जेक्ट या कैटेगरी वाइज कट ऑफ, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस प्रकार से ओपन होगा। तो इसको मैं आप लोगों को अलग से बता रहा हूँ कि किस प्रकार से इसको डिसाइड किया गया। देखिए यहाँ पर जो मैं बता दूं सबसे पहले तो, है ना, कैटेगरी को भी चीज़ों को समझ लेते हैं। देखिए इस बार क्या हुआ है, तीन कैटेगरी में रिलीज किया गया है रिजल्ट को, है ना। कैटेगरी देखिए यहाँ पर क्या है, एक जेआरएफ कैटेगरी में रिलीज किया गया है, एक assistant Professor जिनका नेट क्लियर होता है उनका कैटेगरी है, थर्ड कैटेगरी है पीएचडी ओनली। तो इस बार तीन कैटेगरी में कट ऑफ जारी किया गया है और तीन कैटेगरी में ही रिजल्ट भी जारी किया गया है। तो जैसे कि हम लोग जानते हैं जिनका जेआरएफ कैटेगरी में क्लियर होगा वो क्या कर सकते हैं, वो पीएचडी कर सकते हैं, तो उनको फेलोशिप भी मिलेगा, प्लस assistant Professor के लिए भी वो एलिजिबल हो जाते हैं। सेकंड कैटेगरी है assistant Professor, जिसको हम लोग नेट क्लियर बोलते हैं, एलएस क्लियर बोलते हैं लेक्चरशिप के लिए। तो ये इनका पास क्या ऑप्शन है, इनके पास ऑप्शन ये है कि ये assistant Professor के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। थर्ड कैटेगरी रिलीज किया गया है एडमिशन टू पीएचडी ओनली, ये पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम से आपको, है ना, एग्जाम्प्टेड मिल जाएगा, ये थर्ड कैटेगरी है। तो जेआरएफ का जो वैलिडिटी है आपको रिसर्च पीएचडी में एडमिशन लेने के लिए तीन साल का रहता है। आपको एपी वाला जो वैलिडिटी है वो लाइफ टाइम है ना।
लेकिन आपको जेआरएफ के थ्रू अगर आप पीएचडी में एडमिशन लेना है तो आपको तीन साल के अंदर में लेने से आपको फेलोशिप मिलेगा। assistant Professor नेट का जो एलिजिबिलिटी है ये भी लाइफ टाइम है पूरा, ठीक है, लाइफ टाइम है। लेकिन पीएचडी ओनली कैटेगरी का जो है ना ड्यूरेशन है आपको वन ईयर का मिलेगा। इसका टेन्योर कितना, वन ईयर के अंदर में ही अगर आप पीएचडी में कहीं किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेते हैं तो आपको एंट्रेंस एग्जाम देने की जरूरत नहीं है किसी भी यूनिवर्सिटी, किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी या फिर अलग जगह पे, ठीक है। तो पीएचडी ओनली कैटेगरी का जो रिजल्ट जारी हुआ है जिनको भी, उनका वैलिडिटी कब तक है, वन ईयर का वैलिडिटी है। वन ईयर के अंदर में आपको एग्जाम से एग्जाम्प्टेड मिलेगा। जैसे ही वन ईयर कंप्लीट होने के बाद इस आपको फिर से नेट एग्जाम देना पड़ेगा, फिर वहां पर आपको क्वालिफाइड होना पड़ेगा। तो आप जेआरएफ कर लीजिए, नेट क्वालिफाइड है तो भी सही है, लाइफ टाइम मिलेगा आपको। लेकिन अगर पीएचडी ओनली होते हैं तो इसका वन ईयर है वैलिडिटी, ठीक है। तो इस प्रकार से हम तीन कैटेगरी को हमने समझा। अब देखिए यहाँ पर बहुत सारे सब्जेक्ट है, जैसे कि यहाँ पर मैं दिख पा रहा है, हमें इकोनॉमिक्स के दिखा रहे हैं, इकोनॉमिक्स एंड रूरल करके, है ना। तो इसमें देखिए आप ये भी देखेंगे कि कुछ कुछ सब्जेक्टों में हमें देखने को मिलेगा, नंबर देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे इसमें दिखा रहा हूँ 210 नंबर कट ऑफ गया है जेआरएफ में जनरल के लिए, 66 कैंडिडेट क्वालिफाइड हुए हैं। assistant Professor मतलब एलएस के लिए नेट क्लियर हुए 180, 182 का, सॉरी कट ऑफ है 182, कितने लोग क्वालिफाइड हुए हैं 741। ये पीएचडी ओनली देखिए कट ऑफ गया 154, कट ऑफ 154, ये मार्क्स है, है ना 300 में, और कितना गया है 1614 लोग क्वालिफाइड हुए हैं। तो इस प्रकार से हमें देखने को मिल रहा है पूरा। आप कैटेगरी वाइज अपना देख लीजिए कट ऑफ कितना गया है, है ना। नॉलेज होना चाहिए कट ऑफ के बारे में भी, जिससे आप अगर आपका एलएस क्लियर है, अगर आपका लेक्चरशिप क्लियर हुआ है, नेट बस क्लियर हुआ है, तो जेआरएफ के लिए आप मेहनत करेंगे, इसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं थोड़ा, ठीक है। और देखिए पॉलिटिकल साइंस में देखिए अब पॉलिटिकल साइंस अनरिजर्व में कितना है 99.7303386। तो देखिए यहाँ पर इकोनॉमिक्स में क्या हुआ था, इकोनॉमिक्स में आपको देखने को मिला मार्क्स देखने को मिला, है ना, जो भी वहां पे नंबर दिया था क्या था, मार्क्स था। लेकिन अगर आप पॉलिटिकल साइंस में आप देखेंगे, ठीक है, पॉलिटिकल साइंस में आप देखेंगे तो क्या है 99.730 इस प्रकार से लिखा है, मतलब ये क्या है, ये परसेंटाइल है, परसेंटाइल है ये। अब परसेंटाइल क्या होता है, तो जो भी एग्जाम दो या तीन पाली में कंडक्ट कराया जाता है, सिर्फ एक पाली में अगर कंडक्ट होता है ना तो उसको मार्क्स के आधार पे हम डायरेक्टली कट ऑफ डिसाइड कर पाते हैं। लेकिन दो तीन पाली में जब दो तीन पाली में जब एग्जाम कंडक्ट होता है एक ही सब्जेक्ट का, दो तीन पाली में जब एग्जाम कंडक्ट होता है तो उसको फिर है ना क्या क्या परसेंटाइल के फॉर्म में रिलीज किया जाता है ताकि सभी लोगों के लिए इक्वल उसको बनाया जाता है, समझ लीजिए। क्योंकि अभी मान लीजिए एक पाली में है ना क्वेश्चन पेपर टफ आ गया, दूसरा पाली में इजी आ गया, तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगा मार्क्स के आधार पे, इसलिए उसको परसेंटाइल के आधार पे जनरलाइज किया जाता है। तो इस प्रकार से रिजल्ट जारी किया जाता है। जिस जो भी जो भी सब्जेक्ट होता है जो एक पाली से ज़्यादा पाली में अगर कंडक्ट हुआ है तो वहाँ पर आपको परसेंटाइल देखने को मिलेगा। देखिए परसेंटाइल है ये, है ना, पॉलिटिकल साइंस का आप देख सकते हैं। इसी प्रकार से आप अपने सब्जेक्टों का भी देख सकते हैं। इस देखिए इसमें लिखा है पॉलिटिकल साइंस है, तो फिलोसॉफी में देखिए नंबर आया है, मार्क्स के आधार पे दिया है, क्योंकि इसमें एक ही पाली में एग्जाम कंडक्ट हुआ होगा तो मार्क्स के आधार पे आपको देखने को मिलेगा।
ये आपका साइकोलॉजी है ना, साइकोलॉजी हो गया। सोशियोलॉजी में भी देखिए एक ही पाली में होता है मार्क्स। हिस्ट्री, हिस्ट्री क्या है आपका दो पालियों में होता है, तो इसमें परसेंटाइल के हिसाब से जारी किया जाएगा। तो इस प्रकार से आप अपना सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग कट आपको जरूर देखें, है ना। कट आप तीन कैटेगरी में रिलीज किया गया है, देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है ना, JRF category, assistant professor category और पीएचडी ओनली कैटेगरी। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैंने इस सबका वैलिडिटी टाइम भी बता दिया। आप अपने हिसाब से जो भी सब्जेक्ट है कट आपको जरूर देखें और रिजल्ट को चेक करें, है ना। बहुत सारे लोगों का लगातार कमेंट भी आ रहा है, मैसेज भी आ रहा है कि बहुत सारे लोगों ने नेट क्वालिफाइड भी किया है, है ना। तो आप भी जिनका भी क्वालिफाइड हुआ है जरूर मैसेज करें, है ना, क्वालिफाइड है बोल के, और जो कुछ भी अपना डाउट्स है उसमें भी कमेंट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो लेक्चर में आपको मिला होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लगातार नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा, है ना। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वो अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।